गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं personal branding के बारे में। तो इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ जाएं, आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। मैं एक म्यूज़िक वीडियो पे काम कर रहा हूँ जिसमें स्टोरी, सिनेमाटोग्राफी, डायरेक्शन और एडिटिंग मैंने किया है। तो उसका टीजर मैंने जस्ट अभी आउट किया है और ये मेरे ब्रदर के चैनल पे है, तो आप वहाँ पे जाकर उसका टीजर भी देख सकते हो, प्लस उस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लेना। ये एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो गाइस अब हम बात करते हैं personal branding कैसे करना चाहिए। मैं इसमें वो घिसी पिटी टिप्स नहीं बताऊंगा कि हाँ Website बना लो, सोशल मीडिया पर शेयर कर लो और इस तरह की चीज़ आपको पता है, तो ये दोबारा बात करके इसमें कोई फ़ायदा है नहीं। मैं कुछ ऐसी चीज़ बताऊंगा जो मैंने पर्सनल लाइफ में एक्सपीरियंस किया है और उसको यूज़ किया है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए हम चलेंगे step by step, first step, second, third, इस तरीके से हम चलेंगे। तो सबसे पहले स्टेप के बारे में बात करता हूँ। सबसे पहला स्टेप है माइंडसेट। आपने अक्सर सुना होगा कि जो हम सोचते हैं वो हम बन जाते हैं। ये बहुत फेमस कोट है और सब लोगों ने इसके बारे में जानते हैं, पढ़ा होगा। ये बहुत ही सही कोट है और ये रियल लाइफ में एक्चुअली वर्क करता है। आप जो सोचते हो वो आप बन जाते हो। अगर आप सोचोगे कि हाँ मुझे ज़िंदगी भर जॉब ही करना है और मैं एम्प्लॉय बन के ही रहूँगा, तो आप एम्प्लॉय बन के ही रहोगे। और अगर आपने मन में ठान लिया कि नहीं मैं एक ब्रांड हूँ और मेरा काम बहुत अच्छा है और मुझे अपने आप को as a artist brand brand करना है, हमें एज ए artist इसको ब्रांडिंग करना है। artist एम्प्लॉय दोनों में बहुत डिफरेंट है। एम्प्लॉय जो होते हैं सिर्फ जॉब करने के लिए बने हुए हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि उनका काम इंप्रूव हो रहा है नहीं हो रहा है, बस उनको पैसे से मतलब है। और हम सब मजबूरी में ये काम करते हैं, ये नहीं कि अब मैं यहाँ पे ये नहीं कहना वो ख़राब है या नहीं, हम सब मजबूरी में ये काम करते हैं। और हमें जब हमें इस बात का पता चलता है कि हाँ हमें personal branding पर ध्यान देना चाहिए था, तब बहुत लेट हो चुका होता है। फिर हमें लगता है यार काश मैं पहले से ये चीज़ कर रहा होता तो आज मुझे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती। तो ये वीडियो इसीलिए है कि आप लोग सही समय पर सही स्टेप लो, सही चीज़ करो, तो आगे चल के आपकी चीज़ें सही हो जाएगी। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, मैंने भी बहुत साल जॉब किया है और जॉब से मैंने एक ही चीज़ सीखा है कि यार आप किसी भी कंपनी के लिए ना कुछ भी कर लो, कितना भी कर लो, वो कभी भी आपकी अपनी नहीं हो सकती। ये मैं ये मैं डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, ये जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, रियलिटी बता रहा हूँ। ये रियलिटी है कि आप किसी भी तरीके, क्योंकि आपके जैसे उनको भी हज़ार लोग मिल जाएंगे और आपको उनकी जैसी कंपनी भी लाखों मिल जाएंगे। मतलब कोई ऐसा नहीं कि आपके वजह से उनका काम रुकेगा या उनकी वजह से आपका काम रुकेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चीज़ें चलती रहती है, ज़िंदगी भी चलती रहती है। तो ये एक कड़वी सच्चाई है जिसको हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और मैंने इतने दिन जॉब करके एक ही चीज़ सीखा है कि किसी भी कंपनी को कुछ भी हो, आप ना उसको अपना गर्दन काट के भी दे दोगे ना, ये लो देखो मैं एकदम पूरा लॉयल हूँ, ये मेरा गर्दन ले लो, तब भी वो बोलेंगे नहीं यार ये गर्दन ना यहाँ से सही नहीं कटा है, उसको ना थोड़ा सा थोड़ा सा रह गया, इस जगह से ना थोड़ा टेढ़ा कटा हुआ है, सही से काट काट के देते तो मतलब अच्छा लगता। तो कहने का मतलब कभी भी आप किसी को खुश नहीं कर सकते, कुछ ना कुछ चीज़ें रह ही जाती है। और जब तक हमें पता चलता है कि नहीं यार हमें खुद को ही प्रमोट करना चाहिए था, तब तक बहुत टाइम हो गया होता है। अगर आप सोचोगे कि मैं एम्प्लॉय हूँ तो एम्प्लॉय जैसे स्टेप लोगे, और सोचोगे कि मैं एक artist हूँ और अपने आप को ब्रांड बनाना है तो आप ब्रांड जैसे स्टेप लोगे। अगर आप सोचोगे कि आप एक एम्प्लॉय हो तो हमेशा आपका एम रहेगा कि इससे अच्छी कंपनी में जाना, इससे अच्छी कंपनी में जाना, इससे अच्छी कंपनी में जाना। लेकिन आप सोचोगे कि आप ब्रांड हो तो कंपनी अपने आप आपके पीछे आएगी कि हाँ मेरे पास आ जाओ, मेरे पास आ जाओ, फिर आपके पास चॉइस रहेंगे। तो माइंडसेट कैसे वर्क करता है ये मैं आपको बताता हूँ। आप, आपको सोचना है कि आप artist हो, ना कि आप एम्प्लॉय हो। ये अपने माइंड में आप फिट कर लो कि आप एक artist हो, ना कि एम्प्लॉय हो। देखो, आप किसी काम के हो तभी आपको किसी ने काम पे रखा हो। अगर आप में कुछ बात नहीं होती तो अभी तक आप बाहर होते। एम्प्लॉय का जो ड्रीम होता है कंपनी चेंज करना, लेकिन artist का ड्रीम होता है अपने आप को ब्रांड बनाना कि लोग आपके काम को देखें, कल को आपको फॉलो करें या आपके आइडिया से इंस्पायर हो। ये होता है एक artist का ड्रीम कि उसके आपके आइडिया से लोग इंस्पायर हो या आपको फॉलो करें या जो भी है, मतलब कुछ भी बोल सकते हो। लेकिन एक एम्प्लॉय का ड्रीम होता है कि आज उसको पाँच हज़ार मिल रहा है तो दस हज़ार करना, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार। और यकीन मानो अगर आपको लगता है कि पचास हज़ार कमाने से आपका दिन सही कटेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज दस हज़ार में आपका काम नहीं बन रहा, कल को एक लाख सैलरी हो जाएगी तो भी आपका काम नहीं बनेगा, क्योंकि खर्चे भी उस तरीके से होते हैं। इसीलिए हमें अपने आप को ब्रांड बनाना पड़ता है, कल के चीज़ों को दिक्कत ना हो, खासकर अर्निंग में दिक्कत ना हो। आपकी जो आइडेंटिटी है वो एक artist की है, ना कि किसी के यहाँ जॉब करने वाले की है। ये थोड़ा डिफरेंट टिप्स मैं दे रहा हूँ, लेकिन अगर आप सोचोगे, अगर आप समझ जाओगे तो चीज़ें आपके लिए ईजी हो जाएगी। ठीक है, तो पहला स्टेप क्या है कि आप, आप अपने दिमाग में डाल लो कि आप एक artist हो, ना कि आप एक एम्प्लॉय हो। अब हम चलते हैं सेकंड स्टेप की तरफ। सेकंड स्टेप है गूगल जो सर्च इंजन है उसको सही तरीके से यूज़ करना। हम सबको पता है कि अगर हम अपना वर्क हम कहीं पर अपलोड कर देते हैं, कल को हमारे बारे में लोग सर्च करते हैं तो हमारे डिज़ाइन सामने आ जाते हैं। लेकिन अगर आप अपने डिज़ाइन को प्रमोट करना चाहते हो तो आप एक एम्प्लॉय की तरह सोच रहे हो, आप artist की तरह सोच नहीं कर रहे हो। artist सिर्फ डिज़ाइन नहीं बनाता, उसकी पर्सनल थिंकिंग होती है, पर्सनल थॉट होता है, अपने बारे में बताना चाहते हैं, हॉबीज़ होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है जिनसे लोग कनेक्ट होते हैं कि हाँ किस तरीके से आप इस पर कनेक्ट हो सकते हो। मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं कि कुछ लोग आर्ट के फील्ड में होते हैं, लेकिन आर्ट से चीज़ों के उसका कुछ लेना देना नहीं होता, वो अलग ही दुनिया में रहते हैं। सुबह जॉब पे जाते हैं और शाम को अपने घर चले आते हैं, उसके अलावा वो अपने आप पे बिल्कुल ही वर्क नहीं करते। और वो चीज़ें दिखती है जब सामने वाला आपके बारे में सर्च करता है तो वो चीज़ें दिखती है कि इनका अलग ही टाइप की चीज़ें हैं, मतलब वो आर्ट से कुछ लेना देना नहीं होता। तो सेकंड स्टेप में हमें क्या करना है, हमें पता है अगर हम कुछ भी अपने बारे में डालते हैं तो गूगल पे वो आ जाता है, क्योंकि वो यूनिक होता है, सर्च में आ जाता है, एस है सिंपल। तो हम अपने डिज़ाइन के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ डालें जिससे हमारी personal branding हो, जैसे हमारे बारे में लोग देखें उनको एक थॉट जाए, एक एक मैसेज जाए कि हाँ ये ऐसे सोचता है। तो इसके लिए हम दो चीज़ यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट है कोट्स। कोट्स कैसे, मतलब जो कोट्स होते हैं, जो कुछ लोग अच्छी बातें बोलते हैं और जो कोट्स सामने लिखा होता है, वो सबसे ज़्यादा और सबसे अच्छा चीज़ है अपने आप को ब्रांड करने के लिए, अपने आप को एज ए ब्रांड प्रेजेंट करने के लिए सबसे बढ़िया चीज़ है। देखो, आप जो सोचते हो आपका पर्सनल थॉट भी कुछ हो सकता है, आप हो सकता है डिज़ाइन के बारे में कुछ और सोचते हो, हो सकता है बहुत सारी चीज़ों के बारे में आप कुछ और सोचते हो। तो आप graphic designer तो हो ही, तो उसको डिज़ाइन फॉर्मेट में आप अपलोड करो।
और जब वो सर्च इंजन में आएगी तब सोचो लोगों का क्या इंप्रेशन जाएगा आपके बारे में। मान लो किसी ने सर्च किया कि कुछ भी, Rajeev Mehta मान लो किसी ने सर्च किया तो डिज़ाइन तो आ ही रहा है, साथ साथ में वो जो सोचता है, है ना, वो किस तरीके से सोचता है, दुनिया को कैसे देखता है, डिज़ाइन को कैसे देखता है, वो भी सामने में आ रहा है। तो एक जो इंप्रेशन जाएगा वो एम्प्लॉय से उठ के जाएगा, उनको लगेगा हाँ ये artist है ना कि कोई एम्प्लॉय है। जो एम्प्लॉय होते हैं उनका जो सर्च के जो रिजल्ट होते हैं टोटली डिफरेंट होते हैं। आप सर्च करोगे तो नौकरी डॉट कॉम, ये डॉट कॉम, वो डॉट कॉम, सिर्फ जॉब्स वाली साइट पे उनके प्रोफाइल दिखेंगे और हर जगह यही यही लिखा होता है कि मुझे ये जॉब चाहिए, मुझे वो जॉब चाहिए। लेकिन जो artist होता है उनके बारे में आप सर्च करके देखो, उनको जॉब के बारे में आपको कहीं नहीं दिखेगा। वो खुद को प्रेजेंट करना चाहते हैं कि देखो मैं क्या सोचता हूँ, और आपका और मेरा आइडिया अगर मैच करता है तो लोग खुद ही आपको बुलाएंगे। किसी कंपनी को आप, किसी कंपनी के किसी भी चीज़ को अगर आपका आइडिया, आपके थॉट, आपकी थिंकिंग पसंद आ गई तो आपको खुद ही वहाँ पे बुला लेंगे। तो गाइस कोई भी कंपनी आपको सिर्फ इसलिए नहीं हायर कर लेगी कि आप बहुत अच्छा काम करते हो, इसलिए भी हायर करेगी कि आप एज ए इंसान कैसे हो, आप चीज़ों को कैसे काम करोगे, कैसे डेडलाइन को मैच करोगे, कैसे प्रेशर झेलोगे, कैसे आप लोगों के साथ टीम वर्क में काम करोगे। एक अच्छा इंसान होना ये बहुत ज़रूरी है। और, और अच्छा इंसान आप कैसे करोगे प्रूफ, आप कैसे हो वो कैसे किसी को बताओगे, है ना। तो आप सबको जाकर तो ये नहीं बोलोगे नहीं मैं तो बहुत अच्छा हूँ, मैं ये देखता हूँ वो देखता हूँ, ऐसा तो किसी को बोलोगे नहीं। इसीलिए आपका डिजिटल जो प्रोफाइल है, जो जब आपके बारे में लोग सर्च करें तो ज़्यादातर चीज़ें उनको पता हो जानी चाहिए और वो टोटल पूरा अपने हाथ में होता है कि हम अपने बारे में क्या दिखाना चाहते हैं। आप जो भी दिखाना चाहते हो आप पूरी तरीके से आप दिखा सकते हो कि हाँ मैं इस तरीके का हूँ। तो कोट्स जो है वो बहुत अच्छी चीज़ है। आप चीज़ों को देखो, समझो और देखो कुछ अपने आप को थॉट है, मतलब मान लो आप ज़िंदगी को, डिज़ाइन को, कलर्स को, किसी भी चीज़ को आप, आपका क्या थॉट है उसको आप एज ए कोट्स में लिख के आप उसको अपने सोशल मीडिया पे कहीं भी डाल सकते हो। कल को जब वो सर्च में आएगी तो आपके बारे में डिज़ाइन के साथ साथ आप सोचते क्या हो, आपकी थिंकिंग क्या है वो भी आएगी। और जब, जब सामने से कोई देखेगा तो उसके दिमाग में, तो उनके दिमाग में आपको लेके एक ब्रांड की थिंकिंग आएगी, ना कि सिर्फ जॉब करो घर जाओ ऐसी वाली थिंकिंग नहीं आएगी। तो ये जो कोट्स वाला जो आइडिया है वो बहुत अच्छा वर्क करता है। और ये मैं तब से कर रहा हूँ जब मैं शायद यूट्यूब के बारे में सोचा भी नहीं था, और मैं समझो मेरी दूसरी तीसरी जॉब थी तब से मैं ये सारा काम कर रहा हूँ और ये पर्सनल चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और सिर्फ कोट्स ही नहीं, हॉबीज़, और ऐसे कौन से हॉबीज़ हैं जो आपके ग्राफिक फील्ड में, आर्टिस्टिक फील्ड में आप मैच हो जाए, मतलब एकदम बिल्कुल तरीके से मैच हो, जैसे फोटोग्राफी हो गया, आप अगर कुछ बुक्स पढ़ते हो वो हो गया, आप मूवीज़ क्या देखते हो वो भी हो गया। तो इस तरह की चीज़ें आप दिखा सकते हो, देखो मेरा फेवरेट चीज़ ये है और मैं इस तरीके से चीज़ करता हूँ। ऐसा नहीं करना है कि मान लो आपका कुछ, आप graphic designer हो, आपको लगता है हॉबी, मेरा हॉबी क्या है, तो किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना, आपने डाल दिया कि भाई मैं तो इसका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ या बहुत बड़ा जो भी है, तो आपके लिए ना बहुत डिफरेंट माइंडसेट लोगों में बनेगा, तो उससे थोड़ा दूर रह दूर रहना पड़ता है हमें। हमें अपने आप को एज artist आप सोचते क्या हो इसके बारे में हमें बताना पड़ता है। तो सेकंड स्टेप क्या था कि गूगल सर्च इंजन को थोड़ा सा दिमाग लगा के यूज़ करना है कि आप क्या दिखवाना चाहते हो वो टोटली आपके हाथ में है। ऐसा कुछ भी मत दिखा दो। अगर आप डिज़ाइन अपलोड करते हो तो कल को जो आप डिज़ाइन बना रहे हो कल को ओल्ड ट्रेंड हो जाएगा, तो आप उसको फिल्टर नहीं कर सकते, गूगल पे आप उसको फिल्टर नहीं कर सकते। इसीलिए बैलेंस करके रखो कि आपको डिज़ाइन भी दिखे और आप क्या हो, एक्चुअल में आप कैसे इंसान हो, क्या सोचते हो, ज़िंदगी को लेकर आप क्या सोच है, वो भी दिखना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब मैं अमेजिंग वर्ड ज़्यादा बोलता हूँ लेकिन सच में ये अमेजिंग है। आप जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको ब्रांड की तरह सोचना है कि ब्रांड कैसे सोचती है या artist कैसे सोचता है, तो आपको artist की तरह सोचना है। और एक अच्छा artist वही होता है जो अपना नॉलेज शेयर करता है, अपना नॉलेज दबा के नहीं रखता कि नहीं नहीं अगर मैंने शेयर कर दिया तो मेरे साथ क्या होगा, नहीं, वो खुल के शेयर करता है। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा आपके पास नॉलेज आएगा, ये फैक्ट है। आप दबा के रखोगे कहीं भी कुछ नहीं आएगा, तो आपको शेयर करना होता है। और शेयर करने, अगर आप शेयर करते हो तो उसको भी आप personal branding के तरीके से यूज़ कर सकते हो। कैसे, बताता हूँ। आप छोटे-छोटे वर्कशॉप, ऑनलाइन इवेंट्स ऑर्गेनाइज करो। जैसे कि मान लो आपको कोई चीज़ आता है, किसी भी चीज़ में आप एक्सपर्ट हो और आपने सोचा कि चलो एक छोटा सा वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करते हैं, किसी को हम बताते हैं। मान लो आपके जहाँ पे आप काम करते हो या उसी के आसपास में आप कुछ वर्कशॉप करना चाहते हो, तो आपने बोला कि अच्छा संडे या शनिवार को, शनिवार को हाफ डे होता है तो हाफ डे में मैं कुछ आप लोगों को बताना चाहता हूँ। वो जो इवेंट्स कर रहे हो उसका नाम आप बहुत अच्छे से लगाओ, बैनर बहुत अच्छा बनाओ, लोगो उसका बहुत अच्छा बनाओ और उसके इवेंट्स वाली साइट पे उसको अपलोड करो। ठीक है, उसको आपने इवेंट्स वाली साइट पे अपलोड कर दिया कि देखो इतने इतने तारीख को ये इवेंट्स आने वाला है और ये सारी चीज़ें होने वाली है। या तो आप उसको कंपनी तक ही सीमित रखा या आपने ओपन इवेंट्स किया। इवेंट्स तो आपने कर दिया लेकिन वो गूगल पे हमेशा रह गया। और आपने जो इस इवेंट्स का बैनर बनाया था, अगर कोई उस बैनर कभी किसी ने आपके बारे में अगर सर्च किया जो आपको नहीं भी जानते हैं, आपके फ्रेंड लिस्ट में है, Facebook Instagram पे है, उन्होंने क्या देखा है कि आप इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हो, तो आप ऑलरेडी ऊपर उठ गए, है ना। तो आप जो टिपिकल जॉब करने वाले होते हैं उससे आप ऑलरेडी ऊपर हो। जॉब करने वाले सिर्फ जॉब करते हैं और आप इवेंट्स कर रहे हो, लोगों के साथ नॉलेज शेयर करो, इसका मतलब आपके पास नॉलेज है, आपके पास नॉलेज है, आप प्रेजेंटेबल हो, आप लोगों को बता सकते हो, समझा सकते हो और नॉलेज शेयर कर सकते हो। नॉलेज वही शेयर करता है जिसके पास नॉलेज होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा काम करती है। तो और इसके लिए बहुत सिंपल फंडा है, ऑनलाइन अगर कुछ करते हो तो ऑफलाइन उसको बहुत अच्छे तरीके से प्रमोट करो, और कुछ अगर ऑफलाइन करते हो तो उसको ऑनलाइन बहुत अच्छे तरीके से प्रमोट करो। अगर आप कुछ ऑफलाइन है, मान लो कि आ, कुछ आप कंपनी में या कहीं पे कुछ मीटअप या कुछ इवेंट्स या कुछ वर्कशॉप रख रहे हो, तो ऑनलाइन जितनी भी साइट्स होती हैं सब पे वहाँ पे आप डाल दो, ठीक। और कुछ ऑनलाइन करते हो तो उसको ऑफलाइन प्रमोट करना करो। जैसे मान लो आपने ऑनलाइन कुछ इवेंट्स किए और इवेंट के बाद में किसी से बोलो जो भी आपका इवेंट अटेंड किया है उनसे बोलो कि एक वीडियो बना के दे दे या कुछ आपके बारे में लिख दे और उसको पोस्ट करो अपने इस पर, देखो लोगों का क्या फीडबैक है। और ये ये चीज़ें आपके लिए बहुत ईजी है कि आपने कर दिया, आपने लगा हाँ चलो ठीक है हमारा इवेंट्स हो गया, लेकिन जब वो सर्च इंजन पर आएगी और जो भी अब जब भी लोग आपका प्रोफाइल, Website या कुछ भी विजिट करेंगे तो उनके दिमाग में आपको लेके एक अलग ही ब्रांड वाला फीलिंग आएगा, यार ये बंदा नॉर्मल नहीं है, ये बहुत सारा कुछ करता है और सच में दिख रहा है कि हाँ ये नॉर्मल नहीं है, इसको बहुत सारी चीज़ आती है और ये डिफरेंट तरीके से वर्क करता है। इसको हमें ऐसे एम्प्लॉय नहीं ट्रीट करना चाहिए। आप, आपके लिए रिस्पेक्ट उनके लिए जो है बढ़ जाता है। यही होता है personal branding कि आप किस तरीके से धीरे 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 ब्रांड बनते हो। ये जस्ट सिंपल स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये था थर्ड स्टेप जिसमें आपको ऑनलाइन जो इवेंट्स की साइट है उसको बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करना है। अब है step number fourth, social media accounts. आपने बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे होंगे जिसमें बताते हैं कि आप अगर आपको personal branding करनी है तो सोशल मीडिया पे अपना वर्क शेयर करो और Website बनाओ, ये बनाओ, वो बनाओ, बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। लेकिन उसको करने का एक बहुत सही तरीका है। आपको Social Media Plan बनाना होगा कि आप क्या पोस्ट करने वाले हो अपने साइट पे, आप क्या पोस्ट करने वाले हो अपने सोशल मीडिया पे, आप क्या पोस्ट करने वाले हो। तो सोशल मीडिया पे क्या पोस्ट करना है उसका जो कंटेंट प्लान है वो आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो। ये वो कंटेंट प्लान है, आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो कहने का मतलब है सेवन डेज के सेवन डिफरेंट पोस्ट होने चाहिए। हर एक पोस्ट अपने आप में डिफरेंट होना चाहिए और इंगेजिंग होना चाहिए। आप किस तरीके से पोस्ट करते हो, प्लस अपना ब्रांडिंग भी उस, उसके अंदर होना चाहिए। सिर्फ यही नहीं खुद का ब्रांडिंग खुद का ब्रांडिंग ऐसा नहीं होना चाहिए। पूरा आप प्लान करके, ये सारा प्लान है जो आप यहाँ से डाउनलोड करके अपना हिसाब से प्लान इसको बना सकते हो और इस तरीके से आपको इसको पोस्ट करना है। तो फोर्थ स्टेप क्या था कि सोशल मीडिया को अच्छे तरीके से यूज़ करना है, ये नहीं कि सिर्फ का वर्क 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 शेयर करना, ऐसा नहीं, थोड़ा इंगेजिंग, थोड़ा डिफरेंट, थोड़ा बहुत अच्छे तरीके से इसको मैनेज करके, जो कि आप यहाँ पे टिप्स में देख सकते हो, इससे आपको यहाँ पे सारी हेल्प मिल जाएगी। अब हम चलते हैं स्टेप नंबर फिफ्थ की तरफ। पांचवा स्टेप क्या है? और फिफ्थ स्टेप है कि आपको रीचेबल होना पड़ेगा। मतलब कोई भी आपसे कांटेक्ट करना चाहे तो आपसे तुरंत कांटेक्ट कर सके। ये नहीं कि आपने आपने फ़ोन नंबर डाला तो फ़ोन नहीं लग रहा, आपने Email ID डाला तो ईमेल काम नहीं कर रहा, नहीं, ऐसा नहीं। फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने बिजी हो या कितना फेमस हो गए हो या फिर कितना ज़्यादा काम, कितना ज़्यादा आपके पास काम है, इससे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। आपको रीचेबल रहना पड़ेगा, तभी आपकी personal branding अच्छे तरीके से काम करेगी और personal branding तभी आपको हेल्प करेगा, नहीं तो फ़ायदा नहीं है ना। आप कुछ भी कर लो, आपसे लोग कनेक्ट ही नहीं हो पा रहे, कॉन्टैक्ट ही नहीं कर पा रहे, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए आपको कनेक्ट रहना पड़ेगा, लोगों से रीचेबल होना पड़ेगा कि कि कोई भी आपसे कभी भी कनेक्ट हो सके, बात कर सके, अपना आइडिया शेयर कर सके। कब क्या हो जाता है किसी को पता नहीं रहता। हो सकता है कि अभी आपके पास ऐसा कॉल आए जो बस टाइम पास करने के लिए फ़ोन किया हो, लेकिन हो सकता है तुरंत आपके पास ऐसा फ़ोन आ जाए जिसका आप बहुत सालों से वेट कर रहे हो, काश ये मुझे फ़ोन करे, हो सकता है तभी उसका फ़ोन आ जाए। इसीलिए आपका जो अपना कॉन्टैक्ट नंबर है वो हर जगह डाल के रखना है कि आपसे लोग कनेक्ट कर सके, जब भी जिसके पास जब भी आइडियाज़ आए आपसे कनेक्ट हो सके, आपसे बात कर सके। जैसे आपको आइडिया आते हैं वैसे आपको देख के किसी और को भी आइडिया आता है, तो जब उसके पास आइडिया आए तो आपसे कनेक्ट हो सके, ये नहीं कि बस नंबर ही ढूंढते रह जाए। तो, तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपको थोड़ा सा रीचेबल रहना है, लोगों से कनेक्ट में रहना है। तो ये पांच स्टेप थे जिसको फॉलो करके आप अपनी personal branding को बहुत अच्छे स्टेप पे लेके जा सकते हो। और हाँ, ये जादू नहीं है कि आप अपने अभी किया और अगले दिन से आप छा गए, ऐसा नहीं है।
आपको step by step step by step धीरे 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 करके ऊपर जाना है। और ये जो आप स्टेप, ये जो आप सीढ़ी बना रहे हो, ये काफ़ी मजबूत सीढ़ी है। और ये बात ये बात आप सबको पता है कि लोग आपको काम को देख के काम नहीं देते, आप कैसे इंसान हो उसके देख के आपको काम देते हैं। हो सकता है काम बहुत अच्छा करते हो लेकिन आप नेगेटिव हो, नेगेटिव बातें करते हो, हर किसी को गालियाँ देते हो, भी आपके बारे में गलत ही सोचेंगे। इसीलिए इसलिए आप कैसे इंसान हो वो भी दिखाना पड़ता है, कैसा काम करते हो वो तो दिखाना ही पड़ता है, प्लस आपकी थिंकिंग क्या, आप क्या सोचते हो ये भी आपको दिखाना पड़ता है, प्लस आपको रीचेबल भी रहना पड़ता है। अब आपको करना क्या है, याद करो अब क्या करना है, आपको जाके मेरा जो सॉन्ग का टीजर आया है उसको एक बार देखना है, कमेंट करना है और अपना पर्सनल थॉट वहाँ पे शेयर करना है। और वो मेरे ब्रदर का चैनल है तो वहाँ पे जाके एक दो सॉन्ग उनके सुनो और अच्छा लगता है तो आप उनको सब्सक्राइब भी कर सकते हो। इस चैनल पे मेरे वीडियोस का और भी वर्क आने वाला है, और भी म्यूजिक वीडियो इस चैनल पे आने वाला है। तो ग्राफिक डिजाइन के साथ साथ आप मेरे वीडियो के वर्क भी उनके चैनल पे जाके देख सकते हो। अब हम मिलेंगे सीधा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।